नमस्कार मैं हूँ मानिशों मिश्रा स्वागत आपका इस बॉल्टेन में शुरुवात कर रहे हैं कॉंग्रेस अद्द्रक्ष राहूल गांधी को सुप्रिम कोट से बड़ी राहत मिली है दरसल सुप्रिम कोट ने राहूल गांधी की दोहरी नागरिक्ता के समन्द में दार याजका को खारिच कर दिया है साथी सुप्रिम कोट ने कहा है कि किसी कंपनी के लिखने पर क्या नागरिक्ता बदल जाती है आपको बता दें कि राहुल की दोरी नागरिक्ता पर यूनाइटेड हिंदू फ्रेंड के जै भगवान गोयल और हिंदू मासभा के चंदरप्रकाश कौशिक ने सुप्रिम कोट में याजिका दाखिल की थी, याजिका में मांग की गई थी कोट ग्रह मंत्राले को निर्देश दे की मंत्राले राहुल की नागरिक्ता के बारे में मिली शिकायत पर जल्द फैसला करें, याजिका में राहुल गांधी को चुनाव लड़ने से आयोगे करार दिये जाने की मांग की गई थी, वहीं सुप्रिम कोट ने मामले पर याजिका को खारिच कर राहुल को बड़ी की गई थी और इसको लेकर यूनाइटेड हिंदू फ्रेंट के जय भगवान गोयल और हिंदू मासवा के चंदप्रकास कौशिक ने याजिका दायर की थी, दाखिल की थी सुप्रिम कोट में जिसको अब नहीं माना है, सुप्रिम कोट ने और उसे खारिच कर दिया है, तो क कोट की तरफ से कहा गया है कि क्या किसी कमपनी के लिखने पर नागरिक्ता बदल जाती है, आपको बता दें कि राहूल के दोरी नागरिक्ता पर यूनाइटेड हिंदू फ्रेंट के और हिंदू मासवा ये दो की तरफ से सुप्रिम कोट में याजिका दाखिल की गई थी, लेकिन याजिका में मांग की गई थी कि कोट ग्रह मंत्राले को निर्देश दे कि मंत्राले राहूल की नागरिक्ता के बारे में मिली शुकात पर जल्द फैसला करें, याजिका में राहूल गांधी को चुनाव लड़ने से यूग करार दिये जाने की भी मांग की गई थी, वहीं कोर्ट ने मामले पर याचिका को खारिज कर राहूल गांधी को बड़ी राहत इस वक्त दी है और अनिल शिर्वास्तो वरिष्ट कॉंगेस नेता हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं इन लोगों का हर्तमें चुमा के वक्त शुरू कर देते हैं। अब जो जो व्यक्ति जन्म लिया हो दिली में, इंदुस्तान में जन्म लिया हो, पला हो, पला हो, पढा हो, जिसका पूरा परिवार खांदान इंदुस्तान में रहता हो, वो जबरजस्ती का एक खड़ा करना की कोई उससे एक तमासा ख़डा हो और कुछ नहीं था तो राहत तो मिला ही था और यह अच्छा हुआ कि सुप्रीम कोट में क्लियर कर जिया अब हमेशा के लिए यह मावला दफनी था जी अनिल जी तो दोहरी नागरिक तो फसाने की कोशिश हो रहे थी जिस तरह से हम देख रहे हैं लगातार मुद्दों से भटकाया जा रहा है क्योंकि चुनाओ का महल चल रहा है ऐसे में पहली बार तो चुनाओ नहीं लड़ रहा है राहूल गांदी और इन मुद्दों को ब पब्लिक को गुमरा करती है मुद्दा मुद्दे जो इस समय हिंदूस्तान के अंदर है भूप की बेरोजगारी की जो किसान मर रहा है जो ब्यापारियों के ब्यापार खतम हो गया इन सब मुद्दों से जहान बटकाने के लिए रोज एक पोई तमासा वाला मुद्दा ला गंदगी पर आ गया है देशरे घाली जलाओ और जो बस में आए वो जूट बोलने का मस्टीन हो गई है बार्शी जन्ता पर जैनल जी तमाम बाचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो सुप्रेम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है राहूल गांदी को जो याचिका दायर की गई थी उनकी दोहरी नागरिक्ता को लेकर उसे खारिज कर दिया गया है सुप्रेम कोर्ट की तरफ से और बड़ी राहत राहूल गांदी के लिए इस वक्त सुप्रेम कोर्ट की तरफ से आपको बता दें कि यूनाइटेड हिंदू फ्रेंट के जैभगवान गोयल और हिंदू मासबा के चंद्रकाश कौशिक की तरफ से याचिका दायर की गई थी सुप्रेम कोर्ट में दोहरी नागरिक्ता को लेकर राहूल गांदी की उसके बाद उस पर सुनवाई करते हुए आज जो है उस याचिका को खारिच कर दिया गया है और कोर्ट की तरफ से का गया है कि किसी कंपनी के लिखने पर क्या नागरिक्ता बदल जाती है तो कॉंग्रस अध्यक्ष राहूल गांदी को सुप्रेम कोर्ट की तरफ से बड़ी रहत मिली है सुप्रेम कोर्ट ने राहूल गांदी की दोहरी नागरिक्ता के संबंद में दार याचिका को खारिच कर दिया है साथ ही सुप्रिम कोर्ट में ये याचिका दाखिल की थी याचिका में मांग की गई कि कोर्ट ग्रह मंत्राले को निर्देश दे कि मंत्राले राहूल की नागरिकता के बारे में मिली शुकायत पर जल्द फैसला करे याचिका में राहूल गांदी को चुनाओं लड़ने से आयोग किरार दिये जाने की भी मांग की गई वही सुप्रिम कोर्ट मामले पर याचिका को खारिज कर राहूल गांधी को इस मामले पर बड़ी राहत दी है तो बीजेपी ने शिकायत की थी लेकिन कोर्ट ने उस याचिका को खारिच कर दिया है इससे पहले भी हमने देखा जब अमेटी में राहुल गांधी अपना नामांकन कर रहे थे उस वक्त भी नागरिक्ता को लेकर विवाद खड़ा हुआ था हाला कि एलेक्शन कमिशन की तरफ से कागजाद पूरे पाए गए जो उनोंने तत्ध दिये थे उनको भी सही पाया और एलेक्शन कमिशन ने हरी जंडी दिखा दी थी इस पूरे मामले को नागरिक्ता के मामले को लेकर लेकिन युनाइटेड हिंदू front और हिंदू महासभा की तरफ से एक याचिका दायर की गई कोट में और उसको लेकर आज उस याचिका को खारिच कर दिया गया है कोट की तरफ से और राहुल को बड़ी रहत मिली है